निगाहों में मंजिलें थी, निगाहों में मंजिलें थी, गिरे और गिर कर संभलते रहे। हवाओं ने बहुत कोशिश की, हवाओं ने बहुत कोशिश की, मगर चिराग आंधियों में भी जलते रहे, चिराग आंधियों में भी जलते रहे। नमस्कार साथियों, मैं अजीत कुमार आपका डिजिटल प्लेटफॉर्म Competition Community पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। दोस्तों कैसे आप सब लोग? आशा करते हैं आप सब लोग काफ़ी अच्छे होंगे। जैसा कि आप सबको जानकारी है पहले से कि अपने cgtet का जो एग्ज़ाम होना है वो बहुत कम समय में लिया जा रहा है। चूँकि अब कम समय में लिया जा रहा है, इसमें भी हम लोग जितना हो सके अपने स्तर पे Competition Community ऑर्गेनाइजेशन जो है आप सबों के वेलफेयर में काम करती रहती है। तो जितना हो सके हम लोग हर संभव प्रयास करेंगे कि हम लोग जितना भी हो सके आपकी मदद इसमें कर सकें। चलिए, तो आज हम लोग अपने इस वीडियो सेशन में बात करेंगे इंग्लिश की। किसकी बात करेंगे? हम लोग बात करेंगे इंग्लिश की। आइए इंग्लिश की शुरुआत करने के पहले हम लोग यहाँ पे थोड़ा सा देखते चलें कि अपने एग्जाम में कौन-कौन से सब्जेक्ट आते हैं। तो देखिए, क्लास वन टू फाइव की यदि हम बात करते हैं तो क्लास वन टू फाइव में देखिए क्या-क्या आपसे पूछा जाता है। एक सब्जेक्ट आपका हिंदी आता है, दूसरा सब्जेक्ट आपका इंग्लिश होता है, तीसरा मैथ होता है, ठीक है, ये तीन सब्जेक्ट हो गए। चौथा होता है आपका एनवायरनमेंट एजुकेशन, ठीक है, एनवायरमेंटल एजुकेशन। और सबसे पहला आपका पेपर होता है child development and pedagogy. Pedagogy चाहे आप क्लास वन टू फाइव के लिए अप्लाई कर रहे हो या सिक्स टू एट के लिए अप्लाई कर रहे हो, दोनों ही पेपर में आपके लिए कॉमन है। और कुछ सब्जेक्ट दोनों ही पेपर में कॉमन है। कौन कौन से भाई? तो पेडागॉगी है आपका और हिंदी और इंग्लिश, ये दोनों ही पेपर के लिए यूजफुल है, अर्थात क्लास वन टू फाइव के लिए भी और सिक्स टू एट के लिए भी, दोनों ही सेक्शन के लिए ये एप्लीकेबल है, ठीक है। चलिए चलते हैं उसके तरफ भी, और उसके तरफ बढ़ने के पहले इसको थोड़ा हम लोग एनालाइज कर ले। देखिए इसमें प्रत्येक सब्जेक्ट से, जैसा कि आप सामने स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, प्रत्येक सब्जेक्ट से तीस-तीस क्वेश्चन पूछे जाते हैं और प्रत्येक क्वेश्चन एक मार्क्स का होता है, एक क्वेश्चन एक नंबर का होता है। तो तीस क्वेश्चन कितने नंबर का हो गया? तीस नंबर का हो गया। सबसे अच्छी बात इसमें यह है कि इसमें कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है, इसमें कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है। तो आपको जिसमें अच्छा लगे आप उसमें टिक कर सकते हैं, ठीक है। चलिए, सारे के सारे क्वेश्चन होते हैं आपके मल्टीपल चॉइस। मल्टीपल चॉइस है यानी कि सारे के सारे क्वेश्चन होते हैं आपके ऑब्जेक्टिव पैटर्न के। किस पैटर्न के? ऑब्जेक्टिव पैटर्न के क्वेश्चन होते हैं और प्रत्येक क्वेश्चन के आपको चार चार ऑप्शन गिवन होते हैं, ठीक है। चलिए, तो कुल मिला के दो घंटे तीस मिनट का समय आपको दिया गया होता है। टोटल कितने क्वेश्चन के लिए? एक सौ पचास क्वेश्चन के लिए, एक सौ पचास क्वेश्चन, एक सौ पचास मार्क्स का, ठीक है। नेगेटिव मार्किंग है ही नहीं और टोटल टाइम आपको दिया हुआ है दो घंटा तीस मिनट का, ढाई घंटे का, यानी कि एवरेज तौर पे बात करें तो प्रत्येक सब्जेक्ट के लिए आपको तीस-तीस मिनट का समय दिया गया है, यानी कि एक क्वेश्चन आपको एक मिनट का दिया गया, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, अब बात करते हैं क्लास सिक्स टू एट की। किसकी बात करते हैं? क्लास सिक्स टू एट की बात करते हैं। तो देखिए इसमें भी सबसे पहला आपका पेपर होता है कौन सा? पहला पेपर होता है आपका पेडागोगी का, जो कॉमन है। दूसरा हिंदी, तीसरा इंग्लिश, ठीक है। यहाँ भी सारे के सारे क्वेश्चन कैसे होते हैं? मल्टीपल चॉइस होते हैं, जैसा कि क्लास वन टू फाइव में हमने आपको बताया। और यहाँ भी प्रत्येक प्रत्येक सब्जेक्ट से आपके तीस तीस क्वेश्चन पूछे जाते हैं। कितने क्वेश्चन पूछे जाते हैं? तो आपके तीस तीस क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे, इसमें भी कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है। और तीन पेपर के बाद अब देखिए यहाँ पे फोर या फाइव दोनों में से किसी एक को आपको चूज़ करना होता है। ऐसे कैंडिडेट जो मैथ साइंस में इंटरेस्टेड हैं वो मैथ साइंस का देंगे, ये वाला ये वाला फोर्थ वाला पार्ट देंगे। और मैथ साइंस से कितने क्वेश्चन पूछे जाते हैं? तो इससे टोटल सिक्सटी क्वेश्चन पूछे जाएंगे, सिक्सटी मार्क्स के होंगे, ठीक है। यदि आप आर्ट्स के लिए अप्लाई करते हैं, यानी कि आप सोशल स्टडीज़ के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, तो ऐसे लोग ये सोशल साइंस वाले में अप्लाई करेंगे, अर्थात उनको मैथ साइंस वाला पेपर नहीं देना होगा, उनको इस ऑप्शन नंबर फोर के बदले फाइव को देना होगा। और दोनों में ही जैसा कि आप सामने स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, दोनों में ही साठ साठ क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। यानी कि टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन यहाँ भी हमारे पास कितना होता है? एक सौ पचास होता है, ठीक है। और इसके लिए भी हमारा कंपोजिट टाइम होता है ढाई घंटे का, ठीक है। यानी कि यहाँ भी प्रत्येक सब्जेक्ट के लिए हमको एवरेज तीस मिनट का समय दिया गया होता है, प्रत्येक क्वेश्चन के लिए एवरेज तौर पे एक मिनट का समय हम लोगों को दिया गया होता है। इसमें भी कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है, ठीक है। चलिए अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं और अब हम लोग शुरुआत करते हैं अपने इंग्लिश की। तो देखिए इंग्लिश में कम से कम दो पैसेज एकदम फिक्स है, दो पैसेज आपके टेट के एग्जाम में रहेंगे ही रहेंगे और यही आपका क्वालिफाइंग होता है, यही आपका क्वालिफाइंग होता है। अच्छी बात यह है कि ये जो पैसेज आपका पूछा जाता है ये स्टोरी बेस्ड होता है, ये स्टोरी बेस्ड होता है, कहानियों पर आधारित होता है और काफ़ी सिंपल होता है, काफ़ी सिंपल होता है, एकदम आसान टाइप का। कुछ भी इनडायरेक्ट, इनडायरेक्ट यानी कि रीड बिटवीन द लाइंस उसमें आपको करना होता है। जैसे यहाँ पे ये जो स्टोरी आपको दी गई है, आप इसमें देखेंगे कि ये बिल्कुल आसान सा स्टोरी है और इसके जितने भी क्वेश्चन आंसर पूछे जाते हैं सब आसान आसान आपको मिलेंगे। दोनों मिला के यदि दोनों पैसेज की बात करें तो एक पैसेज से कम से कम सात क्वेश्चन पूछे जाते हैं, अर्थात दोनों ही पैसेज को यदि हम ऐड करें तो टोटल चौदह क्वेश्चन केवल पैसेज से रहते हैं, ठीक है। तीस क्वेश्चन में चौदह क्वेश्चन केवल और केवल पैसेज से रहते हैं और बहुत ज़्यादा यदि डिफिकल्टी लेवल हाई की जाए तो आप देखेंगे इस चौदह क्वेश्चन में से एक या मैक्सिमम दो क्वेश्चन थोड़ा सा डिफिकल्ट आपको लग सकता है, अदरवाइज सारे के सारे रहेंगे आसान, ठीक है। बाकी रिमेनिंग जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो आपके ग्रामर के सेक्शन से हो सकते हैं, मिसलेनियस हो सकते हैं, फिल इन द ब्लैंक्स के हो सकते हैं और कुछ क्वेश्चन कॉमन सेंस पर आधारित होते हैं। जैसे यदि कोई टीचर अपने क्लास में अपने बच्चों को किसी एक्टिविटी में इन्वॉल्व करता है तो इसका उसके बच्चों पे क्या प्रभाव पड़ता है।
देखिए, आपको जो भी आंसर करना होता है वो बच्चों के फेवर में आपको आंसर करना होता है। आपका जो भी एटीट्यूड होगा, आप एक टीचर बनने वाले हैं तो एक शिक्षक का एक विद्यार्थी के साथ जो संबंध होता है वो हमेशा और हमेशा सकारात्मक होना चाहिए और बच्चों के लिए रचनात्मक होना चाहिए। ये आपको हमेशा याद रखना है, टीचर बनने के पहले भी और टीचर बनने के बाद भी। ऐसा नहीं कि आप केवल टीचर बन गए और टीचर बनने के बाद आप अपने क्लास में जाके बच्चों के साथ कुछ अलग तरीके से बिहेव करते हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। चलिए, तो अब बिना किसी बात को किए हुए, बिना किसी प्रकार के किस्से कहानी को सुने हुए हम लोग सीधा चलते हैं ऑन द टॉपिक. आते हैं यहाँ पे पढ़े हम लोग। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन का जो इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है, डायरेक्शन में देखिए क्या दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर वन टू एट में read the passage given below and answer the questions that follow by choosing the most appropriate question, ठीक है। इसमें हम लोगों को क्या करना है भाई, तो इसमें हम लोगों को स्टोरी को पढ़ना है और स्टोरी को पढ़ के, ठीक है, स्टोरी को पढ़ के इस स्टोरी पर आधारित प्रश्नों का उत्तर हम लोगों को देना है, ठीक है। चलिए, तो हम लोग स्टोरी को पढ़ना शुरू करते हैं। स्टोरी को पढ़ने के लिए अब हम सामने आपके स्क्रीन पर रहेंगे तो पैसेज का लाइन कट जाएगा, तो हम आपके स्क्रीन से थोड़ा पीछे निकलते हैं। आइए अब हम लोग यहाँ से पढ़ना शुरू करते हैं। स्टोरी क्या गिवन है, आइए देखें इसको। When I was a boy in Dehra, जब मैं देहरा में एक लड़का था, मतलब छोटे से उम्र की बात की जा रही है, ठीक है। मतलब मान लीजिए बच्चा जो था टीनेज में था, ठीक है, टीनेज में बारह से तेरह से लेकर उन्नीस के बीच का होगा, या मैक्सिमम मान लीजिए बच्चा दस साल से लेकर उन्नीस तक साल तक के बीच का होगा, ठीक है। ऐसे ही बाल्यावस्था की बात की जा रही है। There was a mango grove just opposite. अब ग्रोव क्या होता है भाई, देखिए यहाँ पे ये ग्रोव क्या होता है, अब इसकी चर्चा हम लोग कर ले। ये ग्रोव क्या होता है, ये होता है बगीचा। क्या होता है, ये होता है बगीचा। क्या होता है, बगीचा। तो क्या हो गया, ये मैंगो ग्रोव क्या हो गया, आम का बगीचा हो गया, ठीक है। जस्ट अपोजिट द बंगलो, जो बंगलो था उसके ठीक अपोजिट में था, उसके ठीक सामने था, ठीक है। It belonged to someone called Seth. अब जरा ध्यान दीजिए, आप लाइन को ठीक से पढ़ते रहेंगे, इसको जरा ध्यान से पढ़िए। जस्ट अपोजिट द बंगलो, कहाँ था, बंगलो के ठीक अपोजिट में था। It belonged to someone called Seth, belonged to someone, ये देखिए ये किसका था भाई, belonged to someone Seth Govind Ram. अब यहाँ पढ़िए, may his soul rest in peace, मतलब वो जो इंसान था वो मर गया था, वो अब जिंदा नहीं था। जब ये कहानी बताई जा रही उस समय वो इंसान जिंदा नहीं था। कौन, सेठ गोविंद राम जिंदा नहीं था। उसके बारे में कहा जा रहा है कि उसकी आत्मा जो है may his soul rest in peace, ठीक है, आर आई पी यहाँ पे लिख दिया गया, रेस्ट इन पीस, तो ईश्वर उसकी आत्मा को शांति दे। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं। And during the mango season, जब आम का मौसम आता है, आम का जब सीजन आता है, it was fiercely guarded by a giant of a man called Fambiri. मतलब ये कहा गया कि जब मैंगो का सीजन आता है, जब आम का समय आता है, ठीक है, इट वॉज फायर्सली गार्डेड, मतलब इसकी बहुत अच्छे तरीके से सुरक्षा की जाती थी।
ठीक है, बहुत भयानक तरीके से इसकी सुरक्षा की जाती थी। और सुरक्षा करने वाला जो व्यक्ति था उस व्यक्ति का नाम क्या था? ये था फाम्बिरी। अब फाम्बिरी कैसा था? जायंट ऑफ अ मैन। कैसा था? बहुत बड़ा हट्टा कट्ठा दिखने वाला इंसान था, ठीक है। All efforts to my get into the grove were repulsed. अब रिपल्स क्या होता है भाई? जैसे मैग्नेट के बारे में आप सुनते हैं कि मैग्नेट का, जैसे ये एक मैग्नेट हो और ये दूसरा मैग्नेट हो, दोनों का पोल अगर सेम हो तो दोनों में क्या होता है? रिपल्सन होता है। और दोनों का पोल यदि अपोजिट हो तो दोनों में क्या होता है? अट्रैक्शन होता है, ठीक है। तो वैसे ही यहाँ पे बात की गई कि जो बच्चा था, जो बच्चा इस कहानी को बता रहा है, वो बच्चा कह रहा है कि हमारा उस बगीचा में घुसने का जितना भी प्रयास था, सारा का सारा प्रयास विफल हो जाता था, असफल हो जाता था, फेल हो जाता था, बेकार हो जाता था। क्यों? And on one occasion I received a mild lathi blow on my back side. और जब भी कभी ये बच्चा बगीचे में घुसने का प्रयास करता था, हर बार इसका प्रयास कैसा हो जाता था? विफल हो जाता था। और एक बार तो यहाँ तक घटना घटी कि उसके पीठ पे देखिए, ऑन माय बैक साइड, और पीठ के तरफ उसको लाठी भी खाना पड़ा। लाठी ब्लो मतलब उसके ऊपर लाठी से प्रहार किया गया, लाठी मारा गया, ठीक है। तो थोड़ा बहुत उसके ऊपर लाठी का प्रहार भी उसके पीठ पे किया गया। I just wanted to climb the tree I pleaded. मतलब अब जो बच्चा था, जब इसकी पिटाई हुई, इसके पीठ पे जब लाठी मारा गया, तो इसने अपना तर्क दिया, बहाना बनाया कि भाई हम कुछ करना नहीं चाहते, हम तो केवल पेड़ पे चढ़ना चाहते हैं। अब देखिए बच्चे को रिप्लाई क्या मिला, ये जो फामिरी था इसने क्या कहा भाई, come back when the mango season is over, मतलब तुम तब आना जब मैंगो का सीजन ओवर हो जाए, ठीक है, तब तुम फिर आना। विथ विशियस स्माइल, अब विशियस स्माइल यहाँ जरा ध्यान से पढ़िए, vicious smile copied from filmy villain, जैसे फिल्मों में विलन जो मुस्कुराता है ठहाका लगा के, इसी प्रकार का ये स्माइल दिया। कौन इस प्रकार का स्माइल दिया? तो ये दिया फाम्बिरी, ठीक है, फाम्बिरी नाम का जो व्यक्ति था, इसने ऐसा मुस्कुराहट दिया चेहरे पे, ठीक है। And then I discovered that he was an ex wrestler, और तब इसको पता चला, किसको? बच्चे को। तब इसको पता चला, तब इसको ये मालूम हुआ कि जो फाम्बिरी नाम का गार्ड था ये क्या था भाई, तो एक्स रेसलर था, मतलब कि ये कुश्तीबाज था, पहले पुराने ज़माने में ये कुश्तीबाजी किया करता था अपने समय में, ठीक है। That he had been a champion in his youth and had even thrown the great King Kong. यहाँ पे जब इसको पता चला कि ये एक पुराना रेसलर था, ठीक है, he had been a champion in his youth, और वो अपने यूथ में, अपने युवावस्था में चैम्पियन हुआ करता था। और यहाँ तक कि एक बड़े राजा थे किंग कॉन्ग, ये जो ग्रेट किंग थे किंग कॉन्ग, ठीक है, इसको भी उठा के फेंक दिया करता था, ठीक है। A famous wrestler from about forty years ago, ठीक है। अब ये जो किंग कॉन्ग थे उनके बारे में बताया जा रहा है, ये कौन थे भाई? अ फेमस रेसलर, ये भी एक प्रसिद्ध कुश्तीबाज थे, पहलवान थे। From about forty years ago, कब? चालीस साल पहले, चालीस साल पहले के ये अपने ज़माने के कौन, किसके बारे में कहा जा रहा है? किंग कॉन्ग के बारे में कहा जा रहा है कि ये जो किंग कॉन्ग थे ये चालीस साल पहले ये भी बड़े प्रसिद्ध रेसलर हुआ करते थे। I did not know at The time that King Kong in his bad years was constantly being thrown out of the ring. और तब तक बच्चे को ये पता नहीं था कि किंग कॉन्ग अपने बुरे समय में, मतलब तब जैसे 40 साल पहले ये बहुत फेमस रेसलर थे तो उस समय जीतते रहे होंगे, लेकिन बाद में जब इनका बैड ईयर शुरू हुआ, जब इनका परफॉर्मेंस ठीक नहीं रहा करता था, उस समय कोई भी रेसलर इनके साथ जो भी रेसलिंग करता था, ठीक है, ये इनको उठा के रिंग से बाहर फेंक दिया करता था, ठीक है, मतलब इनका समय खराब हो गया था। So whenever I passed the grove, इसलिए जब कभी भी मैं उस बगीचे से होकर गुजरता था या जब भी कभी उस बगीचे के नज़दीक से गुजरता था, एंड सॉ फाम्बिरी, और जब भी कभी फाम्बिरी को हम देखते थे, I would remark on his great strength, तब जब भी कभी हम फाम्बिरी को देखते थे तब हम उसकी क्या करते थे, उसके ताकत की प्रशंसा करते थे, ठीक है। His superb condition going to fat really, और उसका जो कंडीशन था, उसका जो बढ़िया कंडीशन था, उसके ऊपर हम अपना रिमार्क टिप्पणी किया करते थे। His muscle like cricket ball, क्या बोलता था बच्चा भाई कि जो फाम्बिरी था उसका जो मसल था, मांसपेशियां जो थी वो क्रिकेट बॉल, क्रिकेट का बॉल क्या होता है भाई, ड्यूज बॉल होता है, ठीक है, आप लोग जानते होंगे जो क्रिकेट प्रेमी होंगे। तो क्रिकेट का जो बॉल होता है काफ़ी कठोर होता है, पत्थर के समान होता है, उसी से तुलना करता था ये जो बच्चा था किसका, फाम्बिरी के मसल का, कि फाम्बिरी का जो मसल था क्रिकेट बॉल के समान कठोर था, मजबूत। And his bull like neck, और उसका जो गर्दन था वो बुल के समान था, मतलब बुल का जैसा गर्दन होता है वैसा उसका मजबूत गर्दन भी था। एंड शोल्डर, तो गर्दन और शोल्डर भी उसके कैसे थे, बुल के समान, ठीक है। ग्रेजुअली ही वार्म्ड, ठीक है, ग्रेजुअली ही वार्म्ड टू मी, और धीरे धीरे क्या हुआ कि इस बच्चे का उस फाम्बिरी नाम का जो व्यक्ति था उसके साथ इसकी दोस्ती हो गई, ठीक है। और वो क्या किया, धीरे धीरे इसको पहले तो चेतावनी दिया, यहाँ पे वॉर्न है, डब्ल्यू ए आर एन, ये यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, ठीक है। Gradually he warned to me, धीरे धीरे वो क्या करता था, इसको वार्निंग देता था, देखो उल्टा सीधा हरकत मत करो, ठीक है। And began to tell me of his exploits, और उसके बाद पहले इसको समझाया और उसके बाद क्या किया, धीरे धीरे अपने बारे में बताना शुरू किया। क्या बताना, began to tell me of his exploit, ठीक है। अब देखिए एक्सप्लॉइट का जो बेसिक मीनिंग होता है, इसका जो मौलिक अर्थ होता है वो क्या होता है, एक्सप्लॉइट का मतलब होता है शोषण करना, ठीक है। जैसा कि आप अक्सर पढ़ते रहते होंगे स्टोरीज़ में, न्यूज़पेपर में, मैगजीन में वगैरह वगैरह कि आ, कोई एक व्यक्ति होता है जो थोड़ा सा दबंग होता है, ताकतवर होता है, पावरफुल होता है, वो अपने से कमज़ोर वाले का क्या करता था, एक्सप्लॉयटेशन करता था। जैसे ब्रिटिशर्स, जब भारत गुलाम था तो जो अंग्रेज़ लोग थे वो हमारे आपके जैसे जो भारतीय थे उस ज़माने में हमारे आपके जो पूर्वज हुआ करते थे उनका वो लोग शोषण करते थे, ठीक है। लेकिन यहाँ पे ध्यान देने की बात यह है, began to tell me of his exploits, तो वो अपने शोषण की कहानी कोई बताएगा? नहीं बताएगा। मतलब किस प्रकार की कहानी बताता होगा ये आगे आपको पता चलेगा। यहाँ देखिए लिखा हुआ आई एक्सक्लेम्ड, मतलब मैं उसका प्रशंसा किया करता था। किसका? फाम्बिरी का। तो प्रशंसा कब करेंगे? अगर कोई आपको बताएगा कि भाई देखिए आपके साथ बड़ा अन्याय हुआ था, आप अपनी स्टोरी यदि किसी को बताएं कि भाई देखिए हमारे साथ बहुत समाज के लोगों ने अन्याय किया, हमारे सीनियर ने हमारे साथ बहुत अन्याय किया, ठीक है, तो कोई आपकी प्रशंसा करेगा क्या? नहीं। मतलब आप अपनी प्रशंसा, तारीफ़ कि हमने बचपन के दिनों में ये किया, बचपन के दिनों में वो किया, कभी हम ऐसा हुआ करते थे, वैसा हुआ करते थे, तभी लोग क्या करेंगे, आपकी तारीफ़ करेंगे। तो मतलब ये है कि ये जो एक्सप्लॉइट वर्ड यहाँ आपको दिखाई दे रहा है, ये जो एक्सप्लॉइट वर्ड आपको यहाँ पे दिखाई पड़ रहा है, इस एक्सप्लॉइट वर्ड का यहाँ पे किस तरीके से यूज़ किया गया होगा, तो यहाँ पे एक्सप्लॉइट वर्ड का यूज़ पॉजिटिव सेंस में यानी तारीफ़ करने के सेंस में किया गया होगा। पहले बच्चे को वार्निंग दिया, धमकाया उमकाया, इधर से मत आया जाया करो, मेरे ऊपर टिप्पणी मत किया करो, फिर बाद में उससे दोस्ती हो गई, दोस्ती हो गई तो वो अपनी कहानी सुनाना शुरू किया। किसको? बच्चे को, ठीक है। I acclaimed them, then he showed me feats of strength, और उसके बाद वो क्या किया, अपना ताकत उसको दिखाता है। कैसे ताकत दिखाता है भाई? कौन? फाम्बिरी ताकत दिखाता है किसको? बच्चे को। कैसे ताकत दिखाता है? Like picking up the rocks, क्या करता है कि चट्टान उठाता है, पत्थर उठाता है, ठीक है। एंड हर्लिंग देम, हर्ल का मतलब क्या होता है? हर्ल का मतलब होता है फेंकना। हर्ल का मतलब क्या होता है? हर्ल का मतलब होता है फेंकना। जैसे इसका सबसे बढ़िया एग्जाम्पल हम आपको दिखाते हैं। अब ये नीरज चोपड़ा जो ओलंपिक में जाके जैवलिन में गोल्ड मेडल लेकर आए थे, याद कीजिए, बात समझ में आ रही है। अब जैवलिन को क्या कहते हैं भाई? जैवलिन क्या होता है? भाला होता है। उसको क्या करते हैं? हाथ से ऐसे फेंकते हैं। क्या करते हैं? हाथ से उसको फेंकते हैं। तो हाथ से इस प्रकार से यदि, यदि किसी चीज़ को फेंका जाता है, इस प्रकार से फेंकने के लिए वर्ड यूज़ करते हैं हम लोग हर्ल। किसका यूज़ करते हैं हम लोग? हर्ल वर्ड का यूज़ करते हैं। गाली देने के लिए भी यूज़ किया जाता है हर्ल। क्या? ये देखिए H U R L, hurl abuse. Hurl abuse मतलब गाली देना। क्या करना? इसका मतलब होता है गाली देना, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। हर्लिंग देम, तो वो क्या किया कि बड़ा बड़ा पत्थर उठा लिया और पत्थर को उठा के hurling them across the road, और सड़क के उस पार फेंक देता था, मतलब दूर दूर तक उसको फेंक देता था, ठीक है। इस प्रकार से वो जो फाम्बिरी नाम का गार्ड था उसने उस बच्चे को अपने सा-, अपने शक्ति का प्रदर्शन किया, शक्ति को दिखाया। आई अपलॉडेड, बच्चे ने क्या किया, जब वो पत्थर उठा के फेंक के उसको दिखाया तो बच्चे ने फिर से उसकी प्रशंसा करी। बिफोर लॉन्ग, मतलब बहुत लंबा नहीं हुआ, कुछ ही समय में he had invited me into the mango grove. अब देखिए यहाँ पे बच्चे की जो दोस्ती थी ये सफल हो गई। जो फाम्बिरी नाम का व्यक्ति था उसको कहाँ बुला लिया? मैंगो ग्रोव में, मतलब आम के बगीचे में कुछ ही समय में उसको बुला लिया। And by the end of the week, और वीक के ख़त्म होने के पहले, वीक के ख़त्म होने के पहले, ठीक है। I could have all the mangoes I wanted, और अब हम जितना हम चाहें उतना ले सकते थे, हम यही तो चाहते थे, बच्चा यही तो चाहता था, ठीक है। The guardian of the grove actually pressed, actually pressed them upon me. और हुआ क्या कि इस बगीचे के जो मालिक थे, ठीक है, इस बगीचे के जो मालिक थे वो लोग इसको प्रेस किया करते थे। किस पे? इस बच्चे को। किसको प्रेस करते थे? फार्मबेरी को। किसके लिए? बच्चे के लिए, ठीक है। चलिए अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग, और अब इस पैसेज को समझने के बाद इस पैसेज पे आधारित कुछ प्रश्नों को आइए हम लोग यहाँ पे बनाना शुरू करते हैं। तो देखिए हमारा पहला प्रश्न क्या है भाई? हमारा पहला प्रश्न है the man who guarded the mango grove, वो व्यक्ति जो मैंगो के बगीचे की देखभाल करता था वो कैसा था, उसके बारे में अब प्रश्न पूछा गया। लुक्ड लाइक अ जायंट, मतलब वो विशालकाय था, बड़े शरीर वाला था, बहुत तगड़ा था, हिष्ट पुष्ट था, ऐसा। वॉज वेरी परसुएसिव, मतलब वो सबको राजी करता रहता था, मनाता रहता था, भैया ऐसा गलती मत कीजिए, छोड़ दीजिए, ऐसा वाला। Was armed with a sling, मतलब जैसे आप कभी किसी रेसलर को देखेंगे, जैसे अपने देश के जो मैरी कॉम हैं उनको यदि आप कभी देखे होंगे तो मैरी कॉम के हाथ में देखिएगा कुछ ऐसे पट्टा टाइप का लगा होता है, ठीक है। इस प्रकार की बातें यहाँ पे बताई गई। ये स्लिंग का मतलब होता है एक प्रकार का पट्टा, ठीक है, पट्टी। तो ये जो रेसलर्स होते हैं, जो बॉक्सर्स होते हैं, ठीक है, इनके हाथ में ये लगा होता था। तो ऐसा इसके बारे में बताया गया कि was armed with a sling, उसके हाथ में एक पट्टा लगा होता था, ठीक है। वॉज वेरी जेंटल, बड़ा विनम्र व्यक्ति था। अब जरा सोचिए, गार्ड कभी विनम्र होगा तो गार्ड का काम वो कर पाएगा? कभी नहीं। गार्ड का काम ही होता है खड़ूस हो, कड़ा हो, ठीक है। किसी को एक बार बोल दे चलो इधर, तो बस सीधा हो जाए, ठीक है। चलिए, तो अब इस क्वेश्चन का आंसर हमारा क्या बनेगा? इस क्वेश्चन का आंसर हमारा बनेगा ऑप्शन नंबर वन। क्या बनेगा? Option number one. आइए अगले क्वेश्चन में चलें। The mango grove was situated, जो मैंगो का ग्रोव था ये कहाँ था, कहाँ स्थित था भाई? On the outskirt of Dehra, Dehra का जो बाहरी क्षेत्र था वहाँ पे। दूसरा बियॉन्ड मसूरी, इसका पैसे से कोई वास्ता नहीं है। नियर सेठ गोविंद राम्स फील्ड, ये जो सेठ गोविंद राम थे इनके खेत के नज़दीक, इनके खेत के नज़दीक था, ठीक है। और ये देखिए just opposite the bungalow inhabited by the narrator, जो कहानी सुना रहा था, कौन कहानी सुना रहा था? बच्चा। यकीन नहीं हो, आइए फिर से हम लोग यहाँ पे देख लें। देखिए when I was a boy, कौन बता रहा है? बच्चा बता रहा है। तो जो नैरेटर है वही तो आई है, और वही क्या है, ये आई ही तो बॉय है, ठीक है। बात समझ में आई। चलिए चलते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। यहाँ देखते हैं क्वेश्चन हम लोग। Just opposite the bungalow inhabited by the narrator, जो नैरेटर था, नैरेटर यानी कौन? बॉय, ठीक है। जो कहानी सुना रहा था, ये जहाँ पे रहता था, जिस बंगलो में रहता था, उसके ठीक अपोजिट में, ठीक है। अब आ जाइए जरा पैसेज को हम लोग देख लें ताकि आपके मन का जो डाउट है वो दूर हो जाए। यहाँ देखिए They are just opposite, ये देखिए क्या लिखा हुआ है, जस्ट अपोजिट द बंगलो। किसके बंगलो? इस आई के बंगलो। तो इस क्वेश्चन का आंसर हमारा क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर फोर। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा। देखिए कितना आसान सा पैसेज पूछा है और इतना ही आसान आपके इंग्लिश को पूछा जाता है। आपके इंग्लिश में सारे के सारे क्वेश्चन एकदम आसान से होते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। थर्ड क्वेश्चन में देखें, the guard's attitude to the boy changed because the boy, जो गार्ड का एटीट्यूड था वो बच्चे के प्रति चेंज कर गया। क्यों? क्यों चेंज कर गया भाई? क्योंकि जो बच्चा था वो कैसा था? बच्चा वॉज टेरिफाइड, बच्चा डरा हुआ था, भयभीत था। टर्न्ड ओबेडिएंट, जो बच्चा था आज्ञाकारी बन गया, मतलब पहले आज्ञाकारी नहीं था, अब आज्ञाकारी बन गया। Started behaving like a film villain, जो बच्चा था वो फिल्म के विलन की तरह बिहेव करना शुरू किया। और अगला ऑप्शन है made him feel nice about himself, बच्चा जो था वो क्या किया करता था? फार्मबेरी का, फार्मबेरी जो गार्ड था उसका क्या करता था? तारीफ किया करता था। याद कीजिए पैसेज में ये लिखा हुआ था, ठीक है। उसके मसल का, उसके शोल्डर का, उसके नेक का तारीफ किया करता था, इस कारण उसकी दोस्ती हो गई। और ये देखिए इसी को कहते हैं चापलूसी। क्या कहते हैं? चापलूसी कहते हैं। और धरती पे हमारे आपके जैसे जितने भी इंसान हैं, 99% लोगों की कमजोरी है चापलूसी। क्या है? चापलूसी। और इंग्लिश के बारे में इसका इतिहास आप पढ़ेंगे तो ये इसी कारण से एक गांव की भाषा थी इंग्लिश, यूरोप के एक गांव की भाषा थी और वहाँ से निकल के ये पूरे वर्ल्ड में छा गई। और ये सब किसके कारण हुआ? चापलूसी के कारण ही हुआ था, ठीक है। चलिए तो फिलहाल अभी हम इंग्लिश का हिस्ट्री आपको पढ़ाएंगे नहीं। यहाँ पे आते हैं, the boy failed to get into the mango grove because, जो बच्चा था वो आम के बगीचे में जाने में असफल रहा। क्यों? क्योंकि फार्मबेरी नाम का जो गार्ड था ये उसकी रक्षा किया करता था। आइए यहाँ पे देखें, he was too fat to do so, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा मोटा था, इतना मोटा था कि ऐसा कर नहीं सकता था, मतलब आम के बगीचे में घुस ही नहीं सकता था, ऐसा लिखा ही नहीं है पैसेज में। He did not know how to climb the wall, वो दीवार पे फानना नहीं जानता था, कैसे दीवार को जंप करके अंदर जाना, ये भी नहीं लिखा है। ही वॉज टिमिड, क्योंकि बच्चा डरपोक था। अगला, he was scared of the monstrous guard, क्यों नहीं घुस सका भाई बगीचे में? क्योंकि ये जो जायंट टाइप का मोटा तगड़ा लंबा चौड़ा जो गार्ड था फार्मबेरी, उससे डरता था, ठीक है। तो आंसर क्या बनेगा हमारा? आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर फोर। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में चलें। अगला क्वेश्चन देखिए हमारा क्या है, the word exploits used in the passage means. अब इसका मीनिंग क्या था? एक्ट ऑफ मीननेस, मीननेस मतलब नीच था, मीननेस क्या होता है? नीच था, ठीक है, दुष्ट था। एक्ट्स ऑफ ट्रिकरी, ट्रिकरी क्या होता है भाई? चालबाजी, धोखेबाजी से भरा हुआ। Next acts of exploitation, exploitation क्या होता है? किसी का शोषण। क्या होता है? किसी का शोषण, जो थोड़ी देर पहले हम आपको पैसेज में बता रहे थे। Acts of heroism, acts of heroism.
समझ में आया? मतलब कुछ अच्छा काम करते थे, इसका बात वहाँ पे बताया गया। तो अब ज़रा आप आ जाइए पैसेज में, अदरवाइज आपको यहाँ पे थोड़ा सा कन्फ्यूजन हो सकता है। ये देखिए एक्सप्लॉइट हम आपको बताए थे, यहाँ पे देखिए began to tell me his exploits, और यहाँ पे आगे क्या लिखा था, आई अक्लेम्ड देम। मतलब अक्लेम का मतलब क्या होता है, प्रशंसा करना। प्रशंसा कब कोई करेगा, जब किसी के अच्छे एक्टिविटी को सुनेगा। तो ये जो गार्ड था, फाम्बेरी नाम का जो गार्ड था, वो उस बच्चे से जब दोस्ती करता है उसको अपनी प्रशंसा सुनाना शुरू करता है, देखो हम पहले ऐसा थे, हम ऐसा थे, हम ऐसा कर सकते थे, वैसा कर सकते थे, ठीक है। मतलब फाम्बेरी नाम का जो व्यक्ति था वो अपनी अच्छी चीज़ों को उसको बता रहा था, यानी कि हीरोइज्म की बात वो कर रहा था। तो एक्सप्लॉइट का मीनिंग क्या हो गया, एक्सप्लॉइट का मीनिंग हो गया एक्ट ऑफ हीरोइज्म, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं, चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। ये देखिए अक्लेम, अक्लेम का मीनिंग क्या था भाई, तो अक्लेम का मतलब क्या था, प्रशंसा। अभी थोड़ी देर पहले भी आपको बताया, जस्ट थोड़ी देर पहले। यहाँ आ जाइए एक्सक्लेम, एक्सक्लेम क्या होता है, आश्चर्य। एक्सक्लेम क्या होता है, आश्चर्य करना, ठीक है। अब ये डिक्लेम क्या होता है, प्रोक्लेम क्या होता है। प्रोक्लेम होता है किसी की सार्वजनिक रूप से क्या करना भाई, किसी बात की घोषणा करना, किसी पद की, किसी उम्मीदवारी की दावेदारी करना। जैसे राम का राज्याभिषेक होना था तो राम को पहले से घोषित किया गया कि भाई इस दिन राम का राज्याभिषेक होना है, हमारे अगले राजा यही बनेंगे। तो राजा दशरथ ने क्या किया था, राम को प्रोक्लेम कर दिया था। बात समझ में आ गई, ठीक है। अब ये डिक्लेम क्या होता है, ये होता है किसी के अगेंस्ट में बोलना, किसी के अगेंस्ट में बोलना, किसी के खिलाफ बोलना, ठीक है, किसी के विरुद्ध बोलना, ठीक है। अब प्रेज क्या होता है, प्रेज होता है प्रशंसा करना। तो अब आप आ जाइए, इस अक्लेम का मीनिंग क्या था, इस अक्लेम का मीनिंग क्या था, ऑप्शन नंबर फोर प्रेज था, ठीक है। यहाँ तक हम लोगों ने छह क्वेश्चन को बना लिया जो पैसेज पर आधारित है। अब पैसेज से रिलेटेड ये रहा हमारा आखिरी क्वेश्चन। यहाँ पे आ जाइए, यहाँ पे लिखा हुआ है कि ये जो अंडरलाइन किया हुआ वर्ड था, वो अंडरलाइन किया हुआ वर्ड था कहाँ पे, पैसेज में। तो आइए पैसेज में आपको फिर से लेके चले और हम आपको दिखाएं पैसेज में अंडरलाइन किया हुआ वर्ड कहाँ पे है भाई, तो इसके पहले वाले पेज में है। यहाँ पे देखिए अंडरलाइन किया हुआ वर्ड ये आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है, on my back side, on my back side, यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया। अब ये देखिए ऑन क्या है, प्रीपोजिशन है, ऑन क्या है, प्रीपोजिशन है। यहाँ पे हम आपको बताते चले प्रीपोजिशन के बाद, किसी भी प्रीपोजिशन के बाद कोई ना कोई नाउन आएगा, कोई ना कोई नाउन आएगा, ठीक है। आमतौर पे आपको नाउन ही दिखाई देता है, किंतु कभी-कभी किसी किसी प्रीपोजिशन के बाद आपको नाउन यदि दिखाई न पड़े, वहाँ पे कोई वर्ब दिखाई पड़े, तो वर्ब का आईएनजी फॉर्म हम लोग यूज़ करते हैं। अर्थात प्रीपोजिशन के बाद यदि कोई वर्ब आए तो उसका आईएनजी फॉर्म हम लोग यूज़ करते हैं, ठीक है, फोर्थ फॉर्म हम लोग यूज़ करते हैं। किंतु यदि आईएनजी फॉर्म आपको दिखाई न पड़े तो वहाँ पे प्रीपोजिशन के बाद आपको कोई ना कोई नाउन दिखाई पड़ेगा। और ये देखिए ऑन प्रीपोजिशन है तो ये बैक साइड क्या हो गया, ये हो गया हमारा नाउन। बैक साइड क्या हो गया, नाउन हो गया। अब नाउन के पहले ये वर्ड लगा हुआ है तो नाउन के पहले जो आता है उसको क्या कहते हैं, उस उसको हम लोग कहते हैं एडजेक्टिव। क्या कहते हैं उसको? कहते हैं हम लोग एडजेक्टिव, ठीक है। क्या कहते हैं उसको? एडजेक्टिव कहते हैं। अब आप यहाँ पे आ जाइए, यही लाइन लिखा हुआ था वहाँ पे अंडरलाइन करके ऑन माय बैक साइड, ठीक है। Which parts of speech is the underline word in the phrase on my back side. तो ये जो अंडरलाइन क्या हुआ वर्ड था, इसमें ये माई क्या है, ये हमारा क्या है, तो ये हमारा एडजेक्टिव क्या है, एडजेक्टिव। तो आज ये नाउन है क्या? नहीं है, नाउन तो बैक साइड था। एडजेक्टिव है, हाँ ये है। प्रोनाउन है क्या? नहीं है। एडवर्ब है क्या? नहीं है, ठीक है। चलिए तो अब यहाँ पे इस क्वेश्चन का आंसर क्या बन गया? आंसर बना हमारा ऑप्शन नंबर टू। क्या बन गया? ऑप्शन नंबर टू बन गया, ठीक है। तो ये था हमारा पैसेज का सातवां क्वेश्चन, पैसेज नंबर वन से पूछा गया हमारा ये था सातवां क्वेश्चन, ठीक है, सातवां क्वेश्चन था। अब इसके आगे की चीज़ों के लिए हम लोग फिर चलते हैं आगे। तो चलते हैं हम लोग अपने अगले क्वेश्चन में। देखिए हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन है which part of the following sentence contain an error. मतलब यहाँ जो भी सेंटेंस हम लोगों को दिया गया है, ठीक है, यहाँ पे जो भी पार्ट्स हम लोगों को दिया गया, एक ही सेंटेंस को चार पार्ट में बांट करके हम लोगों को दिया गया है। अब हम लोगों से ये कहा जा रहा है कि बताइए इसमें से कौन से पार्ट में एरर है। तो दोस्तों हम आपको बताते चले, यहाँ पे देखिए फॉर अ वीक लगा हुआ है, ये क्या है, ये टाइम इंडिकेटिंग वर्ड है। अब चूंकि ये टाइम इंडिकेटिंग वर्ड है तो हम आपको थोड़ा सा बताते चले। जैसे देखिए आप टेंस यदि पढ़ते हैं तो टेंस में आपने ये पढ़ा होगा कि किसी भी कंटिन्यूअस और परफेक्ट कंटिन्यूअस में सिर्फ और सिर्फ टाइम इंडिकेटिंग वर्ड का अंतर होता है। जैसे हम आपको इंग्लिश पढ़ा रहे हैं, हम आपको इंग्लिश पढ़ा रहे हैं, ठीक है, I am teaching you English, ठीक है। लेकिन हम यदि कहें कि हम पिछले 10 मिनट से आपको इंग्लिश पढ़ा रहे हैं, तो जैसे ही 10 मिनट यानी कि टाइम इंडिकेटिंग वर्ड जैसे ही इंक्लूड होता है, यही सेंटेंस चला जाता है कंटिन्यूअस से परफेक्ट कंटिन्यूअस में, चाहे वो प्रेजेंट का हो, पास्ट का हो या फ्यूचर का हो। जैसे ही टाइम इंडिकेटिंग वर्ड इंक्लूड होगा किसी भी कंटिन्यूअस में, वो चला जाता है परफेक्ट कंटिन्यूअस में। अब यहाँ पे आ जाइए, ये देखिए अ वीक, एक वीक से। अब इसके साथ हम लोग टाइम इंडिकेटिंग वर्ड के साथ पास्ट और प्रेजेंट टेंस में, पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस में और प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस में हम लोग टाइम इंडिकेटिंग वर्ड के साथ यूज करते हैं सिंस और फॉर। देखिए यहाँ पे फॉर भी लगा हुआ है, ये भी सही है, ठीक है। तो इस वाले पार्ट में कहीं कोई एरर नहीं है, इस वाले पार्ट में कहीं कोई एरर नहीं है, बिकॉज ही इज़ अनवेल, चूँकि वो अच्छा फील नहीं कर रहा है, ठीक है। टू द स्कूल कहाँ जाता है भाई, स्कूल जाता है, ठीक है। ही इज़ नॉट कमिंग, अब ये देखिए ये कहाँ पे है, ये है कंटिन्यूअस में, कहाँ पे है, कंटिन्यूअस में। और इसी सेंटेंस में आगे यहाँ पे देखिए ये टाइम इंडिकेटिंग वर्ड लगा हुआ है, क्या लगा है, ये टाइम इंडिकेटिंग वर्ड लगा हुआ है, टाइम वर्ड यहाँ पे लगा हुआ है। जैसे ही टाइम इंडिकेटिंग वर्ड आ गया, अब ये सेंटेंस कहाँ चला जाएगा, ये चला जाएगा परफेक्ट कंटिन्यूअस में। अर्थात इसके जगह हमें क्या लिखना होगा, तो हम लोगों को लिखना होगा he has not been coming. क्या लिखना होगा, he has not been coming. तो एरर वाला पार्ट कहाँ पे है, इन चारों पार्ट में से वन टू थ्री फोर ये जो चार पार्ट दिए गए हैं इनमें से वो कौन सा पार्ट है जिसमें ग्रामर की गलती है। तो हमारा आंसर क्या बनेगा, हमारा आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर वन। कौन सा, ऑप्शन नंबर वन। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में चले, यहाँ पे फिर से देखिए हम लोगों को एक पैसेज मिला। अब आइए फिर से इस पैसेज को हम लोग पढ़ना शुरू करते हैं, एकदम आराम से पढ़ते हैं और फिर इस प्रश्न, इस पैसेज पर आधारित कुछ प्रश्नों को हम लोग बनाना शुरू करेंगे। तो आइए सबसे पहले पढ़ते हैं। हम फिर से देखिए आपके स्क्रीन से बाहर हैं, चलिए पढ़ना शुरू करें हम लोग। Over the last few years, पिछले कुछ वर्षों में ई कॉमर्स, ठीक है, has become an indispensable part of the global retail framework. मतलब ये कह रहा है कि ग्लोबल तौर पे, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे, विश्व लेवल पे जो रिटेल फ्रेमवर्क है, यानी कि जो रिटेल बिजनेस है, ठीक है, इसमें ई कॉमर्स का बहुत बड़ा योगदान रहा है, ठीक है। और ये इनडिस्पेंसेबल हो गया। इनडिस्पेंसेबल क्या होता है? तो ये होता है अति आवश्यक। क्या होता है? अति आवश्यक, ठीक है। तो ग्लोबल रिटेल मार्केट का ये ई कॉमर्स जो है क्या बन गया है? अति आवश्यक, एकदम आवश्यक चीज़ बन गया है, ठीक है। लाइक मेनी अदर इंडस्ट्रीज़, दूसरे इंडस्ट्रीज़ की तरह the retail landscape has undergone a substantial transformation. कहता है कि दूसरे इंडस्ट्रीज़ की तरह जो रिटेल इंडस्ट्री, जो रिटेल मार्केट है, इसमें भी एक बहुत बड़ा परिवर्तन आया है। देखिए लिखा हुआ है सब्सटैंशियल ट्रांसफॉर्मेशन, बहुत बड़ा परिवर्तन। ये देखिए रिटेल लैंडस्केप मतलब रिटेल के क्षेत्र में, ठीक है, बहुत बड़ा परिवर्तन आया। फॉलोइंग द एडवेंट ऑफ, अब ये एडवेंट क्या होता है? एडवेंट होता है शुरुआत, आविष्कार। एडवेंट क्या होता है? शुरुआत, आविष्कार, ठीक है। अराइवल ऑफ द इंटरनेट, जब से इंटरनेट आया तब से, इंटरनेट के आने के बाद से, इंटरनेट का शुरुआत होने के बाद से इसमें बहुत ही बड़ा व्यापक परिवर्तन आया। किसमें? रिटेल मार्केट में। And thanks to the ongoing digitalisation of modern life, कर रहा है कि ये डिजिटल डिजिटलाइजेशन जो मॉडर्न लाइफ में हम लोगों के आधुनिक लाइफ में जो डिजिटलाइजेशन हुआ, इसको ये धन्यवाद देना चाह रहा है, क्योंकि ये सब इन्हीं कारणों से हुआ है, ठीक है। Consumers from virtually every country, लगभग प्रत्येक देश से, ठीक है, now profit from the perks of online transaction. अब ये पर्क होता क्या है, आइए इस पर्क को समझे। देखिए पर्क क्या होता है, जैसे मान लीजिए आप जब गवर्नमेंट टीचर बन जाएंगे तो आपको एक सैलरी मिलेगा, ठीक है। सैलरी के अलावा भी यदि कोई और फैसिलिटीज़ आपको मिलती है तो इसको कहते हैं पर्क। अब यहाँ पे सैलरी और सैलरी के अलावा मिलने वाली किसी बात की बात कही नहीं गई। अब इसमें कहा क्या गया, ऑनलाइन जो ट्रांजैक्शन हम लोग करते हैं तो ऑनलाइन ट्रांजैक्शन में कभी-कभी हम लोग देखते हैं कि कुछ डिस्काउंट हम लोगों को मिल जाता है या कैशबैक मिलता है। तो ये क्या हो गया, ट्रांजैक्शन के अलावा, उनके अलावा मिलने वाले सुविधाएं, ठीक है। तो इसको यहाँ पे कहा गया पर्क, ठीक है। तो online perks of online transaction as internet access and adoption are rapidly increasing around the globe. कह रहा है कि इंटरनेट का जो पहुंच है, ठीक है, और उसका जो उपयोग है बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है, बढ़ा है अराउंड द ग्लोब, मतलब पृथ्वी पे चारों तरफ, मतलब सभी जगहों पे, सभी देश में, ठीक है।
जैसे आज के डेट में हम बात करें तो हम लोगों के गांव में भी जाइए तो किसान जो है वो भी यूट्यूब चला रहा है, फेसबुक चला रहा है, ट्विटर चला रहा है, ऐसे बहुत सारे सोशल मीडिया का यूज़ गांव का किसान भी कर रहा है। अपनी खेती से जुड़े हुए बहुत सारे समस्याओं का समाधान भी वो गूगल का यूज़ करके कर रहा है एंड इसी तरीके की बहुत सारे चीज़ों को वो यूज़ कर रहा है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। The number of digital buyers world wide keeps climbing every year. इस बात को ध्यान दीजिए, ये जो number of world wide digital buyers हैं इनकी जो संख्या है वो बढ़ रही है। कैसे बढ़ रही है? एवरी ईयर। इसको ध्यान रखिएगा, कब बढ़ रहा है? Every year. Next, according to the latest calculation, मतलब एक जो लेटेस्ट डाटा है उसके आधार पे एक सर्वे हुआ होगा, उसके आधार पे एक लेटेस्ट रिपोर्ट के आधार पे e commerce growth will accelerate even further in the future. अभी देखिए ये जो ग्रोथ है ई कॉमर्स का ये आगे भी फ्यूचर में बढ़ता रहेगा। फ्यूचर में एक्सेलरेट का मतलब तेज होता रहेगा, बढ़ता रहेगा। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं, चलते हैं अपने पैसेज के अगले स्लाइड में। Internet users can choose from various online platforms to browse. मतलब जो इंटरनेट चलाने वाले लोग हैं ये लोग अलग-अलग प्लेटफॉर्म को यूज़ करेंगे, वहाँ पे जाएंगे, कंपेयर करते हैं, परचेज करते हैं द आइटम्स और सर्विसेज दे नीड। उनको जिस चीज़ की ज़रूरत होती है उसके लिए क्या करते हैं, वो अलग-अलग प्लेटफॉर्म को ब्राउज़ करते हैं, मतलब यूज़ करते हैं, उसको खोलते हैं, उसके अंदर जाते हैं, चीज़ों को देखते हैं और एक प्लेटफॉर्म से दूसरे प्लेटफॉर्म पे जाके उसका कंपेरिजन करते हैं कि कहाँ पे, जैसे हम लोगों को मान लीजिए कोई शर्ट खरीदना हो, ठीक है, तो हम लोग क्या करते हैं, अमेजन पे भी देखें, फ्लिपकार्ट पे भी देखें या और भी कोई इस प्रकार का है तो उसको भी हम लोग यूज़ करते हैं। While some websites specifically target B to B, हालांकि कुछ वेबसाइट जो है बी टू बी यानी कि बिजनेस टू बिजनेस क्लाइंट को प्रेफर करते हैं। Individual consumers are also present with a vast number of digital possibilities. कहते हैं कि जो हमारे आपके जैसे रिटेलर्स हैं, ठीक है, जो क्लाइंट हैं, ठीक है, इनकी संख्या भी काफ़ी बड़ी है डिजिटल पॉसिबिलिटीज़ के रूप में। मतलब हम लोग भी बहुत ज़्यादा डिजिटल प्लेटफॉर्म को यूज़ करते हैं और हमारे आपके जैसे यूजर्स की संख्या भी बहुत बड़ी है। इसीलिए कुछ वेबसाइट वाले क्या करते हैं, बिजनेस टू बिजनेस, मतलब कंपनी जहाँ प्रोड्यूस करती है वहाँ से सीधा मैन्युफैक्चरिंग के बाद सीधा उसको कंज्यूमर तक पहुँचाने का काम किया जाए। बीच में जो बहुत सारा कमीशन बनता रहता है रिटेलर, डिस्ट्रीब्यूटर, सी एन एफ वगैरह वगैरह के लिए, इनको मिनिमाइज़ करने का वो काम करती है, ठीक है। As of 2020 online market places account for the largest share of online purchase world wide. कहता है कि 2020 के ऑनलाइन मार्केट प्लेस को यदि ध्यान में रखा जाए तो ये जो वर्ल्ड वाइड हुआ है इसके अकॉर्डिंग यहाँ पे बताया जा रहा है leading the global ranking of online retail websites in terms of traffic is Amazon. मतलब 2020 का जो डाटा रहा उसको, उसके आधार पे अमेजन को सबसे बड़ा यहाँ पे बताया गया लीडिंग ग्लोबल रैंकिंग की, ये ग्लोबल रैंकिंग में लीड कर रहा है, ठीक है, किसको, अमेजन को, ठीक है। अब यहाँ पे ज़रा देखिए website in terms of, website in terms of traffic, website in terms of traffic. अब ट्रैफिक का मतलब उस जो सड़कों पे चलने वाली गाड़ियाँ उनकी बात नहीं की जा रही है, ये ट्रैफिक वो है जिसके आधार पे जैसे हम और आप अमेजन के वेबसाइट को विजिट करते हैं तो हमारे आपके जैसे जो बहुत सारे लोग वेबसाइट को विजिट करते हैं तो वेबसाइट पे विजिट करने वाली जो ट्रैफिक है इसकी ये बात की जा रही है, ठीक है। इसमें अमेजन क्या कर रहा है, तो लीड कर रहा है। In terms of gross merchandise value, देखिए G M V gross merchandise value, Amazon ranks third behind Chinese competitors Taobao and Tmall. ये जो चाइनीज़ कंपनी है टाओबाओ एंड टी मॉल, उससे ये पीछे है। कहाँ पे है भाई, तो ये तीसरे रैंक पे है, ठीक है। ये यहाँ पे बताया कि both platforms are operated by Alibaba group. अब ये जो टाओबाओ है और टी मॉल, इन दोनों को डिस्क्राइब किया जा रहा है कि ये दोनों प्लेटफॉर्म जो है किसके हैं, तो इसको कौन लीड करता है, कौन ऑपरेट करता है, तो ये अलीबाबा ग्रुप के द्वारा संचालित होता है, ठीक है। The leading online commerce provider in Asia, और ये जो अलीबाबा ग्रुप है इसके बारे में बताया जा रहा है कि ये कहाँ काम करता है, leading online commerce provider in Asia, Asia का ये सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म है, ठीक है। One of the most visible trends in the world of e commerce is unprecedented usage of mobile devices. कहता है कि अप्रत्याशित मोबाइल का जो यूज़ है ये भी इसमें शामिल है। किस तरीके से भाई, तो visible trend in the world e commerce, e commerce में जो सबसे बड़ा चीज़ देखा गया वो ये देखा गया कि अप्रत्याशित इसका यूज़ किया जा रहा है, मतलब मोबाइल का यूज़ बहुत ज़्यादा हो रहा है ई कॉमर्स परचेजिंग में, ठीक है। As the adoption of mobile devices, देखिए एडॉप्शन क्या है भाई, तो मोबाइल का यूज़ करना आप सीख जाते हैं, ठीक है। जैसे पहले हम लोगों के पास टू जी हुआ करता था, फिर थ्री थ्री जी आया, फिर फोर जी आया, अब फाइव जी आने का है। तो फोर जी का जब यूज़ आया, फोर जी को जब चलाना लोगों ने सीखा, उसके बाद से अमेजन और ये इस तरीके के जितने भी ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म्स हैं इसका यूज़ बढ़ा, ठीक है। डिजिटल बिजनेस भी बढ़ा। As the adoption of mobile devices is progressing at a rapid pace, तो मोबाइल डिवाइस का यूज़ करना हम लोग जो सीखे हैं बहुत तेज़ गति से सीखे हैं, specially in regions that lack other digital infrastructure. विशेष रूप से उन क्षेत्रों में इसका प्रयोग, किसका प्रयोग, मोबाइल डिवाइस का यूज़ करना ज़्यादा प्रेफर किया गया, ज़्यादा तेज़ गति से बढ़ा जहाँ पे दूसरे डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी है। Mobile integration will continue to shape the shopping experience of the future, और इस तरीके से मोबाइल का यूज़ करके हम लोग फ्यूचर में भी शॉपिंग करते रहेंगे। एम कॉमर्स, अब देखिए एम कॉमर्स में ये जो एम लगा हुआ इसको देख के आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, ये आगे क्लियर किया गया है। एम कॉमर्स का मतलब है मोबाइल कॉमर्स, ठीक है। M commerce is particularly popular across Asia, ये कहाँ पे ज़्यादा पॉपुलर है भाई, तो पूरे एशिया में, क्रॉस एशिया, ठीक है। With South Korea generating up to 65% of their total online transaction volume via mobile traffic, मतलब सबसे ज़्यादा कहाँ पे इसका यूज हो रहा है, एशिया में भी इसका सबसे ज़्यादा कहाँ पे यूज हो रहा है, तो साउथ कोरिया, साउथ कोरिया में हो रहा है, ठीक है। कैसे हो रहा है भाई, तो अकेले इसका 65% कौन यूज़ कर रहा है, तो ये हो रहा है वाया मोबाइल, मोबाइल का यूज़ करके या मोबाइल ट्रैफिक का यूज़ करके साउथ कोरिया में 65% ऑनलाइन काम हो रहे हैं, ठीक है। चलिए अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं और इस पैसेज पे आधारित अब हम लोग कुछ प्रश्नों को बनाना यहाँ पे शुरू करते हैं। देखिए ये रहा हमारा अगला question, read the following statement. अब दो स्टेटमेंट दिए गए, दोनों को पढ़ते हैं। E commerce growth has reached its saturation point. Saturation point क्या होता है भाई? तो ये होता है मैच्योरिटी पॉइंट, जहाँ पे जाके ग्रोथ आपका स्टैग्नेंट हो जाता है, रुक जाता है। तो यहाँ पे कहा गया कि ई कॉमर्स का जो ग्रोथ है वो अब स्टैग्नेंट हो गया है, अब इससे आगे जाने वाला नहीं है। पैसेज में हमने आपको क्या बताया था, पैसेज में आप अभी भी यहाँ पे देख सकते हैं कि इसका जो ग्रोथ है वो आगे भी कंटिन्यू रहेगा। यहाँ देखिए लिखा हुआ है एक्सपीरियंस ऑफ फ्यूचर, ठीक है, ये वाला लाइन नहीं है, अगला कहीं लाइन था इसमें अनप्रेसिडेंटेड। चलिए इसके पहले वाले पेज को देख लें। यहाँ पे <clears throat> even further in the future, यहाँ पे लिखा गया कि ये आगे भी और तेज़ गति से बढ़ता रहेगा, ठीक है। तो ये जो मेरा लाइन था, पहला लाइन ये कैसा हो गया, ये रॉन्ग हो गया। Consumers from a few countries stand to gain from the perks of online transaction. कहता है केवल कुछ ही देशों के जो कंज्यूमर्स हैं, ठीक है, वही केवल ऑनलाइन ट्रांजैक्शन <coughs> का लाभ उठा रहे हैं। ऑनलाइन ट्रांजैक्शन पे जो एडिशनल आपको बेनिफिट्स मिलते हैं उसका आनंद सिर्फ वही ले रहे हैं, ठीक है। तो ये दोनों ही बातें क्या हो गई, दोनों ही बातें गलत हो गई, क्योंकि ये दोनों काम कैसा हो रहा है, एक तो ये रॉन्ग हो गया और दूसरा ये जो पर्क्स है, जो लाभ मिलता है ऑनलाइन ट्रांजैक्शन पे आपको जो कैशबैक वगैरह मिलता है या इसके जो आपको एडिशनल बेनिफिट्स मिलते हैं, ये ग्लोबल लेवल पे सबको मिल रहा है, ठीक है। चलिए तो अब आते हैं हम लोग ऑप्शन की तरफ चलें। A is true and B is false, तो दोनों का दोनों गलत है इसलिए ये गलत हो गया। बी इज़ ट्रू तो ये भी गलत हो गया। Both A and B are false, तो हाँ ये सही है। आगे पढ़ लें, both A and B are true, तो ट्रू तो दोनों में कोई था ही नहीं, तो हमारा आंसर क्या बना, हमारा आंसर बना ऑप्शन नंबर थ्री, हमारा आंसर बना ऑप्शन नंबर थ्री। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन को देखें हम लोग। Which of the following is not true according to the passage. Passage के अकॉर्डिंग इनमें से कौन सा सही नहीं है, आइए पढ़ते हैं। The traditional mode of doing business have become a matter of the past. कहता है कि ट्रेडिशनल मोड में, ट्रेडिशनल मोड में परंपरागत तौर पे जो बिजनेस किया जाता था ये अब पुरानी बात हो गई। तो ठीक बात तो है कि पुरानी बात हो गई, क्योंकि अब ऑनलाइन ट्रेडिंग का कल्चर बढ़ा है। Amazon leads the global ranking of online retail website in terms of traffic. Amazon जो है ये वेबसाइट के मामले में लीडिंग कर रहा है, ठीक है, ये लीड कर रहा है, इसका अच्छा पोजीशन है भाई। The arrival of computer has revolutionised the methods of doing business. कहता है कि कंप्यूटर के आने के बाद से इसने क्या किया कि ग्लोबल लेवल पे ये जो बिजनेस चल रहा था, बिजनेस के तरीके में पूरी क्रांति ला दी इसने, ठीक है, यानी कि व्यापक परिवर्तन ला दिया। अगला पढ़ते हैं, कोई ऑप्शन नंबर फोर पढ़ते हैं। The number of digital buyers keep climbing every two years. तो देखिए कंप्यूटराइजेशन हुआ चीज़ों का, इंटरनेट आया, मोबाइल आया, इसके बाद से ये डिजिटल मार्केटिंग का जो कॉन्सेप्ट था ये फास्ट हुआ, ग्रोथ हुआ, तो ये भी सही है। और लास्ट वाले लाइन में देखिए यहाँ पे लिखा हुआ every two years, every two years यहाँ पे लिखा हुआ है। और जबकि पैसेज में देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ था, तो पैसेज में यहाँ पे लिखा हुआ था एवरी ईयर। आप इसको ज़रा ध्यान दीजिए, Growth will be accelerate. यहाँ देखिए एवरी ईयर, ये क्या लिखा था, ये एवरी ईयर हमने इसको मार्क भी करवाया था, ठीक है। तो अब इसका आंसर हमारा क्या हो गया, तो ये जो ऑप्शन था हमारा ऑप्शन नंबर 4 था, ये क्या हो गया, ये रॉन्ग हो गया। ये क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। हम लोग को बताना क्या था, नॉट ट्रू। नॉट ट्रू का मतलब क्या, जो फॉल्स हो, जो रॉन्ग हो। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या बना, इस क्वेश्चन का आंसर बना ऑप्शन नंबर 4। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन में चलते हैं। The retail landscape has undergone a substantial change because, कहता है कि रिटेल मार्केट में जो बहुत बड़ा परिवर्तन हुआ ये क्यों हुआ, किस कारण से हुआ, ये बताना है। Every consumer in the world is using the digital mode, कहता है कि दुनिया में हर कंज्यूमर, प्रत्येक कंज्यूमर डिजिटल मोड को यूज़ कर रहा है। दूसरा, most consumers are techno savvy, ज़्यादातर जो कंज्यूमर्स हैं वो टेक्नो सेवी हो गए हैं, टेक्नो फ्रेंडली हो गए हैं, यानी कि वो वेबसाइट का यूज़ करना जानते हैं, मोबाइल का यूज़ करके इसका परचेज़ करना जान चुके हैं, ऐसी बात बताई गई। तो ये कारण हो सकता है। Government all over the world are trying to popularise e commerce, government का इसमें कहीं कोई उल्लेख नहीं था पैसेज में, इसलिए ये रॉन्ग हो गया। The arrival of computer has revolutionised the method of doing business, Computer के आने के बाद से ये जो बिजनेस करने का तरीका था उसमें क्रांतिकारी परिवर्तन हुआ, ठीक है। तो ऐसी बात यहाँ पे नहीं होगी, इस कारण से रिटेल का बिजनेस नहीं बढ़ा है, ठीक है। रिटेल का बिजनेस इस कारण से नहीं बढ़ा है। अब इसमें ज़्यादा बेहतर आंसर हमारा क्या है, तो ज़्यादा बेहतर आंसर है कंज्यूमर। क्या है, कंज्यूमर, ठीक है। तो हमारा करेक्ट आंसर बना इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर 2। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, what accounts for the increasing popularity of mobile device in certain regions of the world. कहता है कि दुनिया के कुछ क्षेत्रों में मोबाइल के यूज़ का जो पॉपुलैरिटी है ये बढ़ा है, क्यों बढ़ा है, ठीक है। एज ऑफ यूज़, चूँकि इसको यूज़ करना आसान है इसलिए। Lack of other digital infrastructure, तो देखिए ये आपके पैसेज में लिखा हुआ था, ये क्यों बढ़ा है दुनिया के कुछ क्षेत्रों में विशेष रूप से मोबाइल ई कॉमर्स का यूज़ क्यों बढ़ा था भाई, क्योंकि वहाँ पे दूसरे डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर का अभाव है, ठीक है, इस कारण से। तो हमारा आंसर बन गया यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी। चलिए आगे के ऑप्शन को भी पढ़ें। Low cost of mobile device, mobile के कीमत के कम होने के कारण इंसेंटिव्स मतलब जो उपहार मिलते हैं बाय मोबाइल फ़ोन मैन्युफैक्चरर्स, जो मोबाइल फ़ोन बनाने वाले हैं ये आपको उपहार देते हैं, किसको, कंज्यूमर्स को। ऐसा होता नहीं है, तो ये सब हमारा आंसर नहीं होगा। हमारा करेक्ट आंसर बना ऑप्शन नंबर 2। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन को देखें। Which of the following is not supported by evidence in the passage, कहता है कि इनमें से वो कौन सा लाइन है जो पैसेज से बिलोंग नहीं करता, जिसके बारे में पैसेज में इंफॉर्मेशन नहीं दिया गया, ठीक है। नॉट सपोर्टेड लिखा है, मतलब एक प्रकार से इसको हम लोग क्या मानेंगे, एक प्रकार से हम लोग इसको फॉल्स ही मानेंगे, ठीक है। आइए पढ़ते हैं ऑप्शन को। पहला ऑप्शन है Amazon ranks third in terms of gross merchandise, कहता है अमेजन का जो स्थान है वो तीसरा है किसमें, जी एम वी में, ग्रॉस मर्केंडाइज वैल्यू में, ठीक है। Taobao is operated by Amazon, ठीक है, तो ये टाओबाओ जो है इसको कौन गाइड करता है, कौन चलाता है भाई, तो अमेजन चलाता है, जबकि ये गलत है। कौन चलाता था, तो इसको चलाता है अलीबाबा ग्रुप। तो यही हो जाएगा हमारा आंसर, यही हो जाना चाहिए हमारा आंसर। आगे बढ़ते हैं। Tmall is trying hard to compete with Amazon. Tmall जो है अमेजन को प्रतिस्पर्धा दे रहा है, चैलेंज कर रहा है। Alibaba group is the leading commerce provider in both Europe and Asia. ये भी इंटरनेशनल लेवल का है, तो एशिया का तो ये नंबर वन है ही, यूरोप में भी ये चलता ही है, ठीक है। तो अब इस क्वेश्चन का आंसर क्या बना, ऑप्शन नंबर टू। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में चलें। Which of the following words is nearest in meaning to the word advent? Advent क्या है भाई, आविष्कार, अराइवल, ऐसा ही इसका मीनिंग था पैसेज में। As used in the passage, तो ये डिपार्चर, डिपार्चर का मतलब क्या, प्रस्थान, गमन, कहीं से विदा हो जाना, चले जाना, अराइवल यानी शुरुआत, ठीक है, कहीं पहुंचना, आना। पोस्टपोन क्या होता है, पोस्टपोनमेंट होता है स्थगन, यानी किसी चीज़ को रोक देना। एंगेजमेंट क्या होता है, तो आप जानते ही हैं व्यस्तता, ठीक है। और दूसरा लड़के लड़कियों के बीच भी एंगेजमेंट होता है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हमारा क्या बनेगा, आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर टू। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ देखिए इसमें क्या कहा गया है, which part of speech is underline is the underlined word in the following sentence. देखिए internet users can choose from various online platform, ठीक है, ये एक सेंटेंस आपको दिया गया और इसमें ये जो फ्रॉम है इसका आपको क्या बताना है, इसका आपको पार्ट्स ऑफ स्पीच बताना है। तो ये तो दोस्तों आप सब लोग बचपन से जानते हैं, क्या जानते हैं भाई, फ्रॉम क्या होता है, तो ये होता है प्रीपोजिशन। क्या होता है, फ्रॉम होता है प्रीपोजिशन, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा, आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर थ्री। क्या बनेगा, आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर थ्री। देखिए फ्रॉम के साथ, ये फ्रॉम के साथ यदि टू लगा हुआ हो किसी भी सेंटेंस में, फ्रॉम के साथ टू लगा हुआ हो तो ये कंबाइंड रूप से मिलके यहाँ पे दोनों कंबाइंड रूप से काम करता है कंजक्शन का। लेकिन यदि अकेले फॉर्म की, फ्रॉम की बात करें या अकेले हम टू की बात करें तो ये दोनों ही काम करता है किसका, प्रेपोजिशन का, ठीक है। चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हैं, चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन में। Interaction, interactions a teacher has with children, मतलब एक टीचर का, एक टीचर का बच्चों के साथ, बच्चों के साथ जो इंटरेक्शन होता है, ठीक है, ऑफ हर क्लास, मतलब उसके क्लास के बच्चों के साथ उस टीचर का जो इंटरेक्शन होता है, while they are engaged in an in an activity, जब वो किसी एक्टिविटी में बिजी होते हैं, मतलब बच्चों को आप ढेर सारे एक्टिविटी करा दीजिए, ठीक है, तो बच्चों से आप क्लास में कोई एक्टिविटी करा रहे हैं और उस दरमियान बच्चों का टीचर के साथ जो इंटरेक्शन होता है, जो बातचीत होता है, इससे क्या होगा, ठीक है। Help develop language and communication in context, उस परिप्रेक्ष्य में, जिस प्रकार की एक्टिविटी वो बच्चा कर रहा है उस प्रकार की एक्टिविटी के परिप्रेक्ष्य में बच्चे का जो कम्युनिकेशन है वो डेवलप करता है, ठीक है। जैसे मान लीजिए किसी बच्चे का आप कोई प्रैक्टिकल करवा रहे हो तो प्रैक्टिकल के संदर्भ में अलग-अलग जो टर्म्स ऑफ वर्ड यूज़ करते हैं, जैसे आप जो शीशे का वो जो यूज़ करते हैं जिसको हम लोग क्या कहते हैं, हम लोग टेस्ट ट्यूब कहते हैं, ठीक है। तो ये सब जो वर्ड हैं या और भी इस प्रकार के जो ट्राइपॉड हैं, ठीक है, या इस तरीके के जो भी वर्ड हैं, वो जब वहाँ पे बच्चा जाता है आपसे बातचीत करता है, मैडम इसको क्या कहते हैं, सर इसको क्या कहते हैं, तो आप बच्चों को सिखाते हैं। तो इस प्रकार से उस संदर्भ में बच्चे का कम्युनिकेशन स्किल क्या होता है, डेवलप होता है, ठीक है। तो ये मेरा आंसर हो सकता है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, make the language learning burdensome. Language learning को क्या करता है, ये बर्डनसम बना देता है, ये होगा ही नहीं, ठीक है। Provide an authentic source of knowledge, ये क्या करता है, बच्चे को ऑथेंटिक सोर्स प्रोवाइड करता है, ये भी गलत है, आप कोई सोर्स प्रोवाइड नहीं करते। Help children to learn their home language, बच्चों का जो होम लैंग्वेज होता है, ठीक है, यानी कि जो लोकल लैंग्वेज होता है उसको सीखने में मदद करता है, ये भी गलत है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर बना हमारा ऑप्शन नंबर ए। क्या बना? ऑप्शन नंबर ए बन गया। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं यहाँ से, if children hear two language, यदि कोई बच्चा दो लैंग्वेज सुनता है, अराउंड देम अपने आसपास दो लैंग्वेज सुनता है, this exposure to two language will, यदि कोई बच्चा, जैसे मान लीजिए हमारे आपके घर में जो बच्चा होता है तो हम लोग जो अपना लोकल भाषा प्रयोग करते हैं, जैसे हम लोग छत्तीसगढ़ में हैं तो छत्तीसगढ़िया भाषा प्रयोग करेंगे ही करेंगे, ठीक है। इसके अलावा आप यदि उससे हिंदी बोलते हैं या कोई और भी लैंग्वेज आप उसके साथ बोलते हैं तो बच्चे का पकड़ दोनों ही लैंग्वेज पे बनता है, हाँ या ना। चलिए आ जाइए ऑप्शन की तरफ चलें। प्लेस चिल्ड्रन एट डिसएडवांटेज, इससे बच्चों को हानि होता है। Place children at an advantage, मतलब इससे बच्चों को लाभ मिलता है, ये हो सकता है। नॉट मेक एनी डिफरेंस, इससे बच्चों को कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप कौन कौन सा लैंग्वेज बोलते हैं। अगला, इंटरफेयर म्यूचुअली विथ अदर, ठीक है। अब जरा ध्यान दीजिए, ये कह रहा है ऑप्शन नंबर फोर कह रहा है कि एक लैंग्वेज के बाद जब आप दूसरा लैंग्वेज उसके साथ या साइमल्टेनियसली जब आप दो लैंग्वेज उसके साथ यूज़ करते हैं घर में, तो बच्चा के साथ क्या होता है कि एक लैंग्वेज के माध्यम से दूसरे लैंग्वेज को सीखने में परेशानी होती है, मतलब दोनों लैंग्वेज जो है एक दूसरे को इंटरफेयर करता है, हिंड्रेंस बाधा क्रिएट करता है एक दूसरे को सीखने के लिए, ऐसा नहीं है। तो हमारा आंसर क्या बनेगा? हमारा आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर टू। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में चलें। अगला क्वेश्चन क्या है? The most important aspect of children language development is, बच्चे का जो लैंग्वेज सीखने का, लैंग्वेज के प्रति विकास होने का जो सबसे इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट है, पहलू है, तथ्य है, वो क्या है भाई? तो जो भी लैंग्वेज बच्चे को सिखाना है उसी लैंग्वेज में बच्चे को ढालिए, उसी लैंग्वेज का यूज बच्चों के सामने कीजिए, बच्चा ऑटोमेटिक वो बचपन से लैंग्वेज वही लैंग्वेज वो सीख जाएगा। जैसे हम लोग छत्तीसगढ़ में रहते हैं तो छत्तीसगढ़ी सीखते हैं, ठीक है। अंग्रेज़ लोगों के यहाँ जो बच्चा होता है तो वो इंग्लिश माहौल में ढल जाता है, ठीक है, या एंड सो ऑन, इसी प्रकार से सभी बच्चों के साथ ऐसा ही होता है।
तो इसका आंसर क्या बनेगा? एक्सपोजर टू दैट लैंग्वेज। जो बच्चा, बच्चे को जो लैंग्वेज सिखाना उसके साथ उसको एक्सपोज कीजिए, ठीक है। Drill and practice in that language, मतलब उसके साथ ड्रिलिंग करवाइए, प्रैक्टिस करवाइए। ये वही बात है जो आप स्पोकन इंग्लिश सीखने जाते हैं वहाँ पे आप करते हैं। तो आप ज़रा ध्यान दीजिए या अपने दिल पे हाथ रख के पूछिए कि क्या आपके नज़र में या आप में से कोई बच्चा कभी यदि स्पोकन इंग्लिश सीखने गया था तो क्या बच्चा तीन महीने में धारा प्रवाह इंग्लिश बोलना सीख गया था? कभी ऐसा होता नहीं है, ठीक है। होता क्या है आपके साथ कि आप वहाँ पे जाते हैं, जितने दिन वहाँ रहते हैं उतने दिन आप बोलते हैं, और जब तक आप क्लासरूम के अंदर रहते हैं तब तक आप वहाँ इंग्लिश बोलते हैं, बाहर निकलते हैं फिर आप अपने लोकल लैंग्वेज में शुरू हो जाते हैं, ठीक है। तो ऐसा नहीं होगा, तो ये गलत हो गया। करेक्टिंग द मिस्टेक, मिस्टेक को ठीक करने जाते हैं, imitate, imitating the adult, adult को कॉपी करना है, ये भी नहीं है। तो हमारा आंसर बना ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में चलें। स्क्रिबिंग, अब सबसे पहले स्क्रिबलिंग होता क्या है ये हम लोगों को पता नहीं है। देखिए छोटा बच्चा जो होता है, जब पहली बार आप उसको कॉपी पेन पकड़ाते हैं, स्लेट पकड़ाते हैं, तो क्या बच्चा सही तरीके से ऐसे क लिखना सीखा था? बच्चा ऐसे ये लिखना सीखा था? नहीं सीखा था। आप उसको बहुत प्रैक्टिस करवाते हैं, स्लेट पकड़ा के या कॉपी पकड़ा के ऐसे ऐसे देखो, ऐसे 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 लिखना है। बार बार आप इस तरीके से प्रैक्टिस करते हैं और बच्चा ऐसे ही इसी पे एग्जैक्टली इसी पे कॉपी तो करता नहीं, बच्चा इसी के ऐसे ऐसे कुछ भी करते रहता है, ठीक है। याद कीजिए इसी तरीके से कुछ कुछ करते रहता है। यही करते करते बच्चा ठीक तरीके से लिखना पढ़ना सीखता है, हाँ या ना। आइए इससे रिलेटेड आंसर हम लोग ढूंढें। यही इस क्वेश्चन में कहा गया है कि इस तरीके से करने से बच्चों के साथ क्या होता है। Produce letters and words right from the day they pick pen और पेंसिल। तो जिस दिन से बच्चा पेंसिल और या पेन जो भी पकड़ता है तो इस तरीके से स्क्रिबलिंग करके, इसी प्रोसेस को कहते हैं स्क्रिबलिंग। यही कर करके बच्चा उसी दिन से चीज़ों को ठीक तरीके से पहचानना सीखता है, ठीक है। तो ये मेरा आंसर हो सकता है। Make meaning from the marks for them, ये नहीं होगा। मार्क्स को पहचानना नहीं सीखता, चिन्हों को पहचानना नहीं सीखता। Spend some time in reading, अब रीडिंग कहाँ कर लेगा भाई बच्चा जो अभी पढ़ना ही लिखना नहीं जानता। इमिटेट द एडल्ट, एडल्ट को कॉपी करेगा, ये भी नहीं होगा। तो हमारा आंसर क्या बन जाएगा? हमारा आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में चलते हैं। Which one of the following statement is correct, इनमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है? Handwriting is same as writing, handwriting और राइटिंग दोनों सेम बातें हैं। यहाँ देखिए writing is an expression of ideas. जरा ध्यान दीजिए, कोई भी कवि है कुछ भी लिखता है, कोई भी लेखक है कुछ भी लिखता है, तो वो अपने मन की बातों को लिखता है। जैसे सबसे बढ़िया एग्जाम्पल ले लीजिए, हम लोग यदि रामचरितमानस का नाम सुनते हैं जिसको तुलसीदास ने लिखा, तो आप यदि उसको ठीक तौर पे पढ़ेंगे तो आप देखेंगे तुलसीदास ने उस बुक के इनिशियल में ही लिखा है कि ये बुक मैं अपने मन की बातों को बताने के लिए कर रहा हूँ। मैं हरि की भक्ति यानी कि जो राम की भक्ति है उसके भक्ति में मैं इसको लिख रहा हूँ। मतलब उन्होंने ये मान के नहीं लिखा था कि फ्यूचर में हमारे द्वारा लिखे गए बुक को कोई दूसरा पढ़ेगा। ये अलग बात है, हम लोगों के पास ऑप्शन नहीं है, ठीक है, तो हम लोग उसी को उठाते हैं, पढ़ते हैं। बात समझ में आई? तो उन्होंने जो कुछ भी लिखा उन्होंने अपने मन के बातों को उसमें एक्सप्रेस किया, ठीक है, बात समझ में आ रही है।
ये बात। तो writing is an expression of ideas, ये बिल्कुल करेक्ट बात है, कोई भी राइटर लिखता है, ठीक है, चाहे वो दीनबंधु निराला लिखे या माखनलाल चतुर्वेदी लिखे या शेक्सपियर साहब लिखे, जो भी लिखता है वो अपने मन की बातों को अपने लेख में उतारने का प्रयास करता है। तो ये तो गलत हो गया। राइटिंग और हैंड राइटिंग दोनों सेम नहीं है। Writing is about putting words down on the paper. Right, hand writing क्या है भाई? तो शब्दों को पेपर पे लिख देना ही हैंड राइटिंग है, ये गलत है। राइटिंग इज अ प्रोडक्ट, ये कोई प्रोडक्ट नहीं है। ऐसा नहीं है कि आपके पास कोई मशीन है, उस मशीन में आलू डालिए सोना निकलेगा, ऐसा कोई प्रोडक्ट नहीं है, ठीक है। तो हमारा आंसर क्या बनेगा? हमारा आंसर बना इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर टू। नेक्स्ट आगे बढ़े, अगले क्वेश्चन में देखते हैं बिल्डिंग हैंड आई कोऑर्डिनेशन। देखिए हैंड का मतलब हाथ, आई का मतलब आंख, इन दोनों का कोऑर्डिनेशन होगा तो ये क्या करेगा, ये किस तरफ हम लोगों को ले जाएगा और किस प्रकार के स्किल को डेवलप करेगा भाई, जरा ध्यान दीजिए। स्पीकिंग को डेवलप करेगा, बोलने के लिए हाथ और आँख का कोऑर्डिनेशन जरूरी नहीं है, उसके लिए केवल माउथ का कोऑर्डिनेशन होना चाहिए। लिसनिंग के लिए कान का होना चाहिए, हाथ और आई का इसमें कोई योगदान नहीं है। रीडिंग के लिए हाथ की कोई ज़रूरत नहीं, हम लोग सिर्फ देख के पढ़ सकते हैं, इसलिए ये कैंसिल हो गया। अब एक ही ऑप्शन है हमारे पास, हैंड राइटिंग, तो हमारा आंसर बना ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट, अब ये जो क्वेश्चन था, मतलब कि ये जो क्वेश्चन था क्वेश्चन नंबर 21, ये क्वेश्चन कैसा था, ये आपके कॉमन सेंस पर बेस्ड क्वेश्चन था। आइए इस क्वेश्चन को हम लोग यहाँ पे देखते हैं। इस क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है भाई, at the at the foundational stage, मतलब प्राथमिक अवस्था में learner should be taught in school, learner को स्कूल में सिखाना चाहिए, ठीक है। इन देयर होम लैंग्वेज, मतलब लर्नर को जो सीखने वाला बच्चा है उसको उसके स्कूल में होम लैंग्वेज में उसको पढ़ाना चाहिए। इससे क्या होगा भाई, इट रेनफोर्सेस साइलेंस, मतलब इससे क्लासरूम में साइलेंस हो जाएगा, इसकी कोई गारंटी नहीं है। इट कम्युनिकेट्स न्यू नॉलेज, इससे कोई नया नॉलेज नहीं मिलेगा। It is less important to learn a school language, school के लैंग्वेज को सीखना जरूरी नहीं है, महत्वपूर्ण नहीं है। आगे बढ़ते हैं तो ये देखिए चार में तीन ऑप्शन ऐसा ही कैंसिल होगा, तो जो बचा वही मेरा आंसर होगा। आइए फिर भी इसको पढ़ते हैं। It leads to their participation in the teaching learning process, मतलब सीखने सिखाने का जो प्रोसेस है इसमें उस बच्चे का जो भागीदारी है वो बढ़ेगा, तो ये मेरा करेक्ट आंसर बनेगा, ठीक है। चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते चलते अगले क्वेश्चन की तरफ। Using the using the learners home language at the start of schooling, मतलब स्कूलिंग के आरंभ में जो सीखने वाला बच्चा है उसके घर की भाषा का यदि प्रयोग किया जाए तो इससे क्या होगा, ठीक है। आइए चेक करते हैं। Increases the burden on teachers, इससे टीचर के ऊपर भार बढ़ेगा, गलत। Is more natural and stressful for all, इससे क्या होगा कि ये नेचुरल होगा और ज़्यादा स्ट्रेसफुल होगा, ज़्यादा दबाव होगा, प्रेस प्रेशर होगा, किसके लिए, सबके लिए। Always leads to improved learning objective, इससे क्या होगा कि जो लर्निंग ऑब्जेक्टिव है ये आगे बढ़ेगा। Promotes a smooth transition from home to school, और इसके माध्यम से क्या होगा कि आसानी से एक आ, मतलब कि ट्रांजिशन होगा, एक प्रकार का चीज़ों का जो है स्थानांतरण होगा, एक चीज़ से दूसरे चीज़ बच्चों को सीखने में आसानी होगी घर से लेके स्कूल तक। तो ये मेरा करेक्ट आंसर है। यही तो होता है बच्चों को स्कूल में यदि घर की भाषा में पढ़ाया जाए तो यही होगा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर बना हमारा ऑप्शन नंबर फोर। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर में। What is the main purpose of summative असेसमेंट। देखिए समेटिव असेसमेंट है क्या? जैसे आप यदि बच्चों को स्कूल में पढ़ाते हैं या आप बचपन में जब स्कूल में पढ़े थे तो आप देखेंगे विशेष रूप से इंग्लिश मीडियम जो स्कूल्स होते हैं वहाँ पे बच्चों को कई प्रोजेक्ट्स दिए जाते हैं, ठीक है। तो प्रोजेक्ट बना के लाइए, प्रैक्टिकल करके लाइए, ये कीजिए वो कीजिए, और सब मिला के बच्चों का मूल्यांकन किया जाता है कि इसमें बच्चा क्या है, नीट एंड क्लीन कितना रहता है बच्चा, तो उसके क्लीनलीनेस पे, उसके डिसिप्लिन पे, उसके बिहेवियर पे, अलग-अलग चीज़ों पे उसको थोड़े-थोड़े मार्क्स दिए जाते हैं, ठीक है। इससे क्या होता है कि बच्चों का ओवरऑल असेसमेंट होता है कि ओवरऑल बच्चा कितना अच्छा बन रहा है, ठीक है। ये वही बात यहाँ पे कही गई है, यही होता है समेटिव असेसमेंट, ठीक है। आज ए टू इम्प्रूव अचीवमेंट, अचीवमेंट में इसका कोई योगदान नहीं है, ठीक है, इम्प्रूव नहीं करता है अचीवमेंट को, ठीक है। टू गैदर, मतलब गैदर का मतलब होता है मस्टर, माने इकट्ठा करना, एकजुट करना, डाटा, ठीक है, डाटा इकट्ठा करना। On student understanding at the beginning of a unit of study, किसी भी यूनिट को पढ़ाते हैं तो उसके आरंभ में बच्चे का जो समझ है वो कितना अच्छा है, इसका वो डाटा इकट्ठा करता है, इसका इससे कोई मतलब नहीं है। To evaluate the current level of student understanding in order to improve teaching and student learning, इससे भी इसका कोई वास्ता नहीं है। टू मेजर और ऑडिट अटेनमेंट एंड एस्टेब्लिश क्वालिटी, बच्चे में जो क्वालिटी है वो कितना इम्प्रूव किया है, कितना वो बच्चा सीख पाया, यही तो आप मेज़र करते हैं ओवरऑल समेटिव असेसमेंट के द्वारा। तो हमारा आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर फोर। क्या बनेगा? ऑप्शन नंबर फोर। नेक्स्ट चलते हैं अगले क्वेश्चन में। To use the language effectively and appropriately in a variety of situation, अलग अलग सिचुएशन में लैंग्वेज को, भाषा को प्रभावी तरीके से कैसे अच्छे तरीके से यूज़ करना है, इसके लिए हम लोगों को क्या करना चाहिए? We know we need to, तो इसके लिए हम लोगों को क्या करना चाहिए? Know the rules of grammar, इसके लिए हम लोगों को ग्रामर का रूल सीखना चाहिए, जानना चाहिए। Know the definitions of each grammatical term, हम लोगों को प्रत्येक ग्रामेटिकल टर्म का डेफिनेशन जानना चाहिए। Pay systematic attention to grammar, grammar पे सिस्टमेटिक ध्यान देना चाहिए। Focus on the use of grammar in a context, grammar का कॉन्टेक्स्ट में हम लोग कैसे यूज़ करेंगे ये हम लोगों को आना चाहिए। तो आइए इसके आंसर करते हैं हम लोग। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा? इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा हमारा ऑप्शन नंबर फोर। क्या बनेगा? इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर फोर। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में चलें। Which one of the following statement is not true about a language classroom? किसी भी लैंग्वेज क्लासरूम के बारे में इन दिए गए स्टेटमेंट में से कौन सा स्टेटमेंट ट्रू नहीं है, सत्य नहीं है, अर्थात गलत है। A noisy class mean that the class has involved learners in learning, मतलब यदि किसी क्लास में बहुत हल्ला हो रहा है तो इसका मतलब ये है कि क्लास जो है वो सीखने में बिजी है। दूसरा, a disciplined class is one where learners sit quietly and teacher teaches well, मतलब एक डिसिप्लिन्ड क्लास उसको हम लोग कहेंगे जिसमें जो सीखने वाले विद्यार्थी हैं, जो स्टूडेंट हैं, वो चुपचाप बैठे हों। क्वाइट का मतलब क्या होता है? चुपचाप, ठीक है, चुपचाप बैठे हों और टीचर अच्छे तरीके से पढ़ा रहा हो, ऐसा नहीं होता। टू वे कम्युनिकेशन होना चाहिए। तो इसमें गलत यही हो गया, इसमें यही हमारा रॉन्ग स्टेटमेंट हो गया। आगे भी पढ़ लें। थिंक पेयर मतलब सोचिए, जोड़ा बनाइए, शेयर एंड The ways to engage the whole class in an activity, पूरे क्लास को किसी एक्टिविटी में सोचिए समझिए, बच्चों की पेयरिंग कीजिए और बच्चों को वो जानकारी दीजिए, अलग-अलग तरीके की जानकारी दीजिए और उनसे क्या कीजिए, एक्टिविटी कराइए। तो इससे क्या होगा, बच्चों का तो इम्प्रूवमेंट होगा, तो ये गलत है नहीं। अगला, a teacher makes learners to role play a story, story को रोल प्ले करने के लिए स्टोरी को जानिए और स्टोरी का प्ले कीजिए, ठीक है, इससे भी बच्चों का इंप्रूवमेंट होता है। तो गलत स्टेटमेंट क्या हो गया, ऑप्शन नंबर टू हो गया। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में चलें। अगला क्वेश्चन क्या है, देखिए, the grammar task are, grammar का काम क्या है भाई, टू बी कॉन्टेक्चुअलाइज्ड, क्या करना है, उसको किसी विशेष परिप्रेक्ष्य में संदर्भित करना। To be life oriented, life से ओरिएंट करना, इसका इसके साथ कोई वास्ता नहीं है। फुल्ली फॉर्म फोकस्ड, तो पूरी तरीके से फोकस्ड होना। मेमोरी फोकस, मेमोरी से इसका कोई मतलब नहीं है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या बनेगा, इसका करेक्ट आंसर बनेगा हमारा ऑप्शन नंबर ए। क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर ए बनेगा। Next, which of the following was suggested by Noam Chomsky, ठीक है, अब इन्होंने क्या सजेस्ट किया है भाई, आइए इसको पढ़ते हैं। There is no fundamental ability of language when a child is born. इनका कहना है कि जब कोई भी बच्चा जन्म लेता है, जब कोई भी बच्चा जन्म लेता है तो उसको किसी भी लैंग्वेज का कोई भी फंडामेंटल नॉलेज नहीं होता। ज़रा सोचिए, हम और आप भी जन्म लिए थे या अभी भी कोई बच्चा जन्म लेता है तो माँ के पेट से जब बच्चा बाहर निकलता है तो क्या उसको किसी लैंग्वेज का अंडरस्टैंडिंग होता है? नहीं होता, उसको किसी भी लैंग्वेज का कुछ भी नहीं आता, ठीक। Next, child acquire language in different ways and different rates depending on the culture into which they are born. जिस कल्चर में बच्चे का जन्म होता है उस पर यह डिपेंड करता है कि बच्चा कितने तेज़ गति से आपका लैंग्वेज सीखेगा। इससे इसका कोई मतलब नहीं है भाई, जन्म से ऐसा कुछ भी नहीं होता। There is an innate human ability to acquire knowledge, मतलब जन्म से बच्चे के अंदर ये क्षमता होती है कि वो लैंग्वेज सीखे, ठीक है, कि वो लैंग्वेज सीख कर ही बाहर आए, पैदा हो, ठीक है। Children learn language as a product to positive reinforcement, ये भी गलत है। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या बना, करेक्ट आंसर बना ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में देखें, इंडक्टिव मेथड प्रोसीड्स फ्रॉम। देखिए इंडक्टिव क्या होता है, जैसे इंडक्शन चूल्हा आप देखे होंगे, ठीक है, या साइंस में आपने इंडक्शन पढ़ा होगा, ठीक है, तो उसमें क्या होता है, चार्ज इंड्यूस कराते हैं। देखिए इसका सबसे बढ़िया एग्जांपल हम आपको देते हैं, आप याद कीजिए हम लोगों को बचपन में बैग में जो स्कूल, हम लोगों के पास बैग में जो स्केल वगैरह होता था, तो हम लोग क्या करते थे, कुछ कागज़ के छोटे छोटे टुकड़े होते थे, स्केल को लिए या पेन को लिए ऐसे दो चार बार बाल में रगड़ते थे, रब करते थे, और जैसे उस कागज़ के टुकड़े के पास ले जाते थे तो उसमें से कुछ कागज़ का टुकड़ा उड़ के स्केल में चिपक जाता था। ये कैसे होता था, ड्यू टू चार्ज इंड्यूसमेंट, इसी को कहते हैं चार्ज का इंड्यूस करना, ठीक है। मतलब मुश्किल चीज़ को आसान बना के प्रस्तुत करना, मुश्किल चीज़ को आसान तरीके से समझा देना, यही तो एक टीचर का रोल होता है, ठीक है। आइए यहाँ पे देखें तो heavy materials to light ones, जो भारी चीज़ है उसको आसान बना देना, डिफ़िकल्ट टू डिफरेंट, डिफ़िकल्ट से डिफरेंट बना देना, ये गलत हो गया। फेमिलियर टू अनफेमिलियर, मतलब जो जाना पहचाना उसको भी अनजाना बना देंगे, ये भी गलत हो गया। एब्स्ट्रैक्ट टू कॉन्क्रीट, जो एब्स्ट्रैक्ट है उसको कॉन्क्रीट बना देना, ये भी नहीं होगा। तो हमारा आंसर क्या बना, ये वाला भारी चीज़ को आसान तरीके से समझाना।
नेक्स्ट आइए अपने लास्ट क्वेश्चन की तरफ चलें। A teacher is asking students to write letters of alphabet. यदि कोई टीचर कहता है कि आप अल्फ़ाबेट लिखिए, ठीक है, लेटर्स को लिखिए with the help of their fingers in sand tray, मतलब बालू का कोई ट्रे हो, ठीक है, बालू का कोई ट्रे हो और मतलब बालू का कोई ट्रे है और उसमें यदि कोई टीचर अपने बच्चे से कहता है कि तुम फिंगर का यूज़ करके इस पर अल्फ़ाबेट्स लिखो, इस पर लेटर्स लिखो, ठीक है। The objective of this activity is to, इस तरीके से यदि कोई टीचर करना चाहता है या करवाता है तो उसका उद्देश्य क्या हो सकता है। आइए उद्देश्य की बात करें। Promote playful atmosphere in the class, class में एक खुशनुमा माहौल बनाना, ठीक है, ये हो सकता है। Make them understand the different the difference between clean and dirty hands, साफ हाथ और गंदे हाथ में अंतर स्पष्ट कराना, समझाना, इससे इसका कोई मतलब नहीं। Strengthen their fine motor skill, motor skill का इससे कोई मतलब नहीं है। Divert their attention from home sickness, home sickness से उसका जो अटेंशन था उसको अलग करना, ये भी नहीं होगा। तो हमारा करेक्ट आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर वन। क्या बनेगा? करेक्ट आंसर बनेगा हमारा ऑप्शन नंबर वन। तो इसके आगे के और वीडियोस के लिए देखते रहिए, आप हमारे चैनल पे जुड़े रहिए और हमारे ऐसे ही वीडियोस को देखते रहिए। लगभग हर तरीके का वीडियो हम लोग आपको प्रोवाइड करेंगे जो भी आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो मिलते हैं हम लोग अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।